Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अक्सर हमें ये सुनने को मिलता है कि BS6 bike या Scooter के फ्यूल टैंक में हमें कम से कम दो से लेकर तीन लीटर petrol रखना चाहिए, नहीं तो Fuel Pump का जो मोटर है वो जल सकता है, वो ख़राब हो सकता है। हालांकि ये बात पूरी तरह से सही नहीं, क्योंकि ये बहुत हद तक engine की कैपेसिटी के ऊपर में डिपेंड करता है और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाया है जहाँ पे मैंने आपको बताया कि किस bike या Scooter में एज पर engine कैपेसिटी हमें कम से कम कितना petrol रखना चाहिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि मैं चाहता था कि आपको विजुअलाइज किया जाए कि जो Fuel Pump है, जो फ्यूल मोटर है, इसका डिज़ाइन, साइज, शेप किस तरह से होता है, ये कहाँ पे लोकेटेड होता है और क्यों इसके जलने का चांस होता है कम petrol की वजह से। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें और अगर अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फ्रेंड्स, अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये मेरे BMW G three ten R bike का जो Fuel Pump है वो है। मोर और लेस अलग अलग कंपनीज के bike या Scooter का जो Fuel Pump का डिज़ाइन, साइज, शेप कुछ इसी तरह से होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि नीचे में आपको Fuel Pump का जो मोटर है वो दिखाई दे रहा है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही फ्यूल मोटर जो फ्यूल टैंक से petrol को आगे फ्यूल लाइन से होते हुए engine के सिलेंडर के अंदर में भेजता है। तो डिज़ाइन तो आपने देख लिया, लेकिन इसका लोकेशन भी बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि मोस्टली इसका जो लोकेशन होता है वो ये फ्यूल टैंक के अंदर में लोकेटेड होता है, वहां पे ये फिटेड होता है। और यही वजह है कि जब हम लोग अपने BS6 bike या Scooter को engine को स्टार्ट करते हैं तो आप देखते हो कि फ्यूल टैंक से हमें वाइब्रेशन या Fuel Pump का जो मोटर है उसके ऑन होने का आवाज़ एक या दो सेकंड तक आता है। ये इसके लोकेशन की वजह से ही आता है। अब चूंकि इसका लोकेशन कुछ इस तरह से है कि जो Fuel Pump का जो मोटर है वो जो फ्यूल टैंक के सबसे नीचे वाले पोर्शन में होता है, तो जब फ्यूल टैंक के अंदर में petrol ज़्यादा होता है तो प्रॉब्लम नहीं होता, बहुत अच्छी तरह से ये जो मोटर है वो फ्यूल को सक करके आगे भेज देता है। लेकिन जब petrol कम हो जाता है, रिजर्व से भी कम हो जाता है, उस टाइम पे Fuel Pump के मोटर को परेशानी होती है। और खास करके जब हम लोग कॉर्नरिंग कर रहे हैं और petrol कम है तो उस टाइम पे भी कई बार जो Fuel Pump का मोटर है वो ड्राई चला जाता है, वो सूखा चला जाता है, जिसके वजह से चांसेस होते हैं कि Fuel Pump का मोटर है वो ख़राब हो जाए। कई bike या Scooter में बहुत जल्दी ये ख़राब हो भी जाता है। तो जस्ट आप ये मेक श्योर करें कि एटलीस्ट रिजर्व से ज़्यादा petrol आप अपने bike या Scooter के फ्यूल टैंक में रखें, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपको यहाँ पे ब्लैक कलर का एक फ्लोटर भी दिखाई दे रहा है, इसका भी काम बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये भी Fuel Pump के साथ ही अटैच्ड होता है और ये भी जो फ्यूल टैंक के अंदर होता है तो फ्यूल टैंक के अंदर में कितना petrol है उसके अकॉर्डिंग ये जो फ्लोटर है वो अप डाउन होते रहता है और उसी के अकॉर्डिंग हमारे bike का जो ओडोमीटर है वहां पे शो होता है कि हाँ petrol कितना जो बार्स दिखाई देते हैं वो इस फ्लोटर के हेल्प से हो पाते हैं। तो फ्रेंड्स, यही है Fuel Pump का जो कंस्ट्रक्शन, डिजाइन और लोकेशन। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.